नमस्कार दोस्तों, Harshit Dwivedi Education में आपका स्वागत है। मेरा नाम है Vineet Sagar. Daily one liners for exams 11 अगस्त 2022। आज के इंपॉर्टेंट वन लाइनर्स कौन कौन सा है चेक करते हैं। सबसे पहला बटरफ्लाई माइंस। देखिए रशिया यूक्रेन वार चल रहा है, आप सबको मालूम है। रिसेंटली एक रिपोर्ट आया था कि रशिया यूक्रेन में two special kind of anti personnel land mines use कर रहा है करके, P F M one and P F M one S. और इन लैंड माइंस को कॉमनली बोलते हैं दोस्तों बटरफ्लाई माइंस और green parrots because of its shape and colour. आप ये फोटो देख सकते हो, ऐसा लग रहा होगा कि कोई एक छोटा खिलौना है जो बच्चे खेलते हैं, पर एक्चुअली ये लैंड माइंस है दोस्तों, जिन्हें कॉमनली बटरफ्लाई माइंस और ग्रीन पैरेट्स बोलते हैं। ठीक है, ये बहुत ही सेंसिटिव लैंड माइन है, टच करने से ये एक्सप्लोड होगा, पर इतना भयंकर एक्सप्लोजन नहीं होगा, जो इसे टच करेंगे बस उसी को इंजुरी होगा। ठीक है, now these mines are also difficult to detect because they are made of plastic. देखिए प्लास्टिक से बना है और इसी वजह से मेटल डिटेक्टर्स इन लैंड माइंस को डिटेक्ट भी नहीं कर पाएंगे। तो आपसे सवाल पूछ सकता है दोस्तों, ग्रीन पैरेट्स क्या है, which is recently seen in news, तो ध्यान दीजिएगा। अगला है justice Uday Umesh Lalit appointed 49th chief justice of India. Senior most जज of the supreme court justice Uday Umesh Lalit साहब का अपॉइंटमेंट हुआ है as the 49th chief justice of India with President Draupadi Murmu signing his warrant of appointment. वैसे जस्टिस ललित साहब का चार्ज 27 अगस्त से शुरू होगा, क्योंकि 26 अगस्त को present chief justice of India N V Ramana साहब रिटायर होंगे। ठीक है, नाउ आप सबको शायद पता होगा कि जो present chief justice of India है वो रिटायर होने से पहले सुप्रीम कोर्ट का जो सीनियर मोस्ट जज का नाम रिकमेंड करते हैं अगला चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया का अपॉइंटमेंट के लिए। ठीक है, नाउ इसमें आपको ध्यान रखना है article 124 of the Indian constitution which relates with the appointment of chief justice of India. वैसे सुप्रीम कोर्ट जजेस 65 ईयर्स में रिटायर होता है और हाई कोर्ट जजेस 62 ईयर्स में, और इंडिया में टोटल 25 हाई कोर्ट्स हैं। जस्टिस यू यू ललित साहब सेवरल लैंडमार्क जजमेंट्स के पार्ट थे, जैसे कि ट्रिपल तलाक को अनकॉन्स्टिट्यूशन डिक्लेयर किया था ना, वो बेंच पे जस्टिस यू यू ललित साहब ही थे। वैसे सुप्रीम कोर्ट चीफ जस्टिस को अपॉइंट कौन करता है? President of India. अगला है chess olympiad. Forty fourth chess olympiad conduct हुआ था चेन्नई तमिलनाडु में। वैसे चेन्नई को चेस कैपिटल ऑफ इंडिया बोलते हैं। वैसे इंडिया में जितने चेस ग्रैंड मास्टर्स हैं ना, उसमें से मैक्सिमम तमिलनाडु से है। नाउ तो फोर्टी फोर्थ चेस ओलंपियाड में मेन सेक्शन में गोल्ड मेडल मिला है उज्बेकिस्तान को, सिल्वर मेडल आर्मेनिया को, ब्रॉन्ज मेडल इंडिया को। इन विमेन सेक्शन यूक्रेन को गोल्ड मेडल मिला है, जॉर्जिया को silver medal and again India को bronze medal. Forty fourth chess olympiad organise किया था इंटरनेशनल चेस फेडरेशन और वर्ल्ड चेस फेडरेशन।
चेन्नई में जुलाई 28 से लेके अगस्त 9 2022 तक इंडिया चेस ओलंपियाड पहली बार के लिए ऑर्गेनाइज किया था। वैसे ये टूर्नामेंट रशिया में होने वाला था, रशिया यूक्रेन क्राइसिस की वजह से ये इंडिया में ट्रांसफर हुआ था। टोटल नंबर ऑफ पार्टिसिपेंट्स 1737 थे, including 937 in open and 800 in the women's event. तो ओपन इवेंट में 937 पार्टिसिपेंट्स थे और विमेंस इवेंट में 800 पार्टिसिपेंट्स थे। तो कहाँ पे हुआ था दोस्तों ये? जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम में। बेसिकली जो ओपनिंग एंड क्लोजिंग सेरेमनीज हुआ था ना चेस ओलंपियाड का, ये जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम तमिलनाडु में हुआ था। अगला है वर्ल्ड लायन डे 2022। हर साल अगस्त 10 को ऑब्जर्व करता है world lion day to celebrate the king of the jungle. World lion day 2022 का ऑब्जेक्टिव ये है लायंस के बारे में और उनके कंजर्वेशन के बारे में अवेयरनेस फैलाना। करीब 3 मिलियन ईयर्स एगो लायंस हुआ करते थे Asia, Africa, Europe and Middle East countries में। पर देखिए आज अगर आप देखोगे लायन के पॉपुलेशन काफी डिक्लाइन हुआ है दोस्तों। पिछले 5 डिकेड्स में 95% पॉपुलेशन डिक्लाइन हुआ है। वैसे लायंस को International Union for Conservation of Nature का रेड लिस्ट में as a vulnerable species designate किया हुआ है। वैसे आप सबको पता होगा India is home to the majestic Asiatic lion who inhabit the protected territory of Sasan Gir National Park Gujarat. India में केवल आपको सासन गिर नेशनल पार्क गुजरात में एशियाटिक लायन देखने को मिलेगा। ठीक है, मैं अफ्रीकन लायन की बात नहीं कर रहा हूँ, एशियाटिक लायन की बात कर रहा हूँ, दोनों अलग है। एशियाटिक लायन अफ्रीकन लायन से थोड़ा छोटा है। 2020 डाटा के हिसाब से there are 674 lions in India which were 523 in 2015। तो बेसिकली गिर नेशनल पार्क में लायंस का पॉपुलेशन इंक्रीज हुआ है, अच्छी बात है। नाउ एशियाटिक लायन की बात करते हैं। एशियाटिक लायन को पर्शियन लायन और इंडियन लायन बोलते हैं। इसे member of Panthera leo leo subspecies that is present in India. ठीक है, तो पैंथेरा लियो सबस्पीशीज से ये बिलोंग करते हैं। बहुत पहले तो Asiatic lion West Asia and Middle East में भी हुआ करते थे, पर आजकल ये एक्सटिंक्ट हो चुका है। Asiatic lions are slightly smaller than African lions, ये मैंने आपको बता दिया। नाउ एशियाटिक लायंस को वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 में शेड्यूल 1 में इंक्लूड किया हुआ है, मतलब सबसे टॉप प्रायोरिटी है। साइट्स में अपेंडिक्स 1, आईयूसीएन रेड लिस्ट में एंडेंजर्ड। ध्यान दीजिएगा, एशियाटिक लायन आईयूसीएन रेड लिस्ट में एंडेंजर्ड है। और at present Gir National Park and Wildlife Sanctuary is the only abode of Asiatic lion. ठीक है, एशियाटिक लायन केवल बेसिकली दुनिया में केवल सासन गिर नेशनल पार्क में आपको देखने को मिलेगा, ध्यान दीजिएगा। अगला है ICAR develops vaccine for lumpy skin disease in cattle. पिछले कुछ महीने से कई सारे इंडियन स्टेट्स में lumpy skin disease in cattle फैल रहा था।
और कई सारे डेथ्स भी रिपोर्ट हुआ, जैसे कि राजस्थान में 2111 डेथ, गुजरात में 1679, पंजाब में 672, हिमाचल में 38, अंडमान एंड निकोबार में 29, उत्तराखंड में 26। इसलिए Indian Council of Agricultural Research का National Research Centres on Equines जो हिसार हरियाणा में लोकेटेड है, इन कोलैबोरेशन विद आईसीएआर का इंडियन वेटनरी रिसर्च इंस्टीट्यूट जो इज्जत नगर उत्तर प्रदेश में लोकेटेड है, दोनों मिलकर डेवलप किया है एक वैक्सीन जिसका नाम है लंपी प्रो वैक्किंट। ध्यान दीजिएगा नाम लंपी प्रो वैक्किंट। और ये न्यू टेक्नोलॉजी को union agriculture minister Narendra Singh Tomar साहब रिलीज किया था नेशनल कैपिटल में। अगला है blue bonds. Securities and Exchange Board of India जो हमारे देश का मार्केट रेगुलेटर है, उन्होंने लास्ट वीक एक कंसल्टेशन पेपर रिलीज किया था on green and blue bonds. तो आपको समझना है क्या है ये ग्रीन एंड ब्लू बॉन्ड्स। वैसे ग्रीन बॉन्ड के बारे में आपने सुना होगा, एक फिक्स्ड इनकम इंस्ट्रूमेंट है designed specifically to support specific climate related और एनवायरमेंटल प्रोजेक्ट्स। देखिए क्लाइमेट रिलेटेड या फिर एनवायरनमेंट से रिलेटेड प्रोजेक्ट्स के लिए जब बॉन्ड इशू करते हैं इसे ग्रीन बॉन्ड बोलते हैं। बॉन्ड किस लिए इशू करते हैं दोस्तों? मान लीजिए एक कंपनी को एक पर्टिकुलर प्रोजेक्ट के लिए पैसे चाहिए, तो वो क्या करेंगे, बॉन्ड इशू करेंगे। अब इन्वेस्टर्स वो बॉन्ड खरीद सकते हैं, तो बेसिकली कंपनी को अपफ्रंट पैसे मिल जाएगा। अब जैसे वो बॉन्ड का मैच्योरिटी हो जाएगा, इंटरेस्ट के साथ कंपनी को पैसे वापस भी देना होगा, तो इन्वेस्टर्स के लिए भी फायदा होगा और कंपनी को अपफ्रंट में पैसे मिल जाएगा। तो जब स्पेसिफिक क्लाइमेट रिलेटेड और एनवायरनमेंट से रिलेटेड प्रोजेक्ट्स के लिए बॉन्ड इश्यू करते हैं उसे ग्रीन बॉन्ड बोलते हैं। ठीक है, नाउ ब्लू बॉन्ड क्या है दोस्तों? They are focused on putting money towards activities related to oceans, seas and coast. देखिए ऐसे प्रोजेक्ट्स या एक्टिविटीज जो ओशियन से रिलेटेड है, सी से रिलेटेड है या फिर कोस्ट से रिलेटेड है, इसे, इसके लिए जब बॉन्ड्स इश्यू करते हैं उसे ब्लू बॉन्ड्स बोलते हैं। ध्यान दीजिएगा, ठीक है। Indian corporations raised nearly seven billion dollar from ESG and green bonds in 2021। देखिए ईएसजी मतलब क्या है? एनवायरमेंटल सोशल एंड गवर्नेंस। ध्यान दीजिएगा, एनवायरमेंटल सोशल एंड गवर्नेंस, आपने ईएसजी फंड्स करके सुना होगा ना। तो ईएसजी से और ग्रीन बोर्ड से 2021 में Indian corporations 7 billion dollar raise किए थे, 2020 में 1.4 बिलियन डॉलर और 2019 में 4 billion dollar. So globally green, social, sustainable and sustainability linked bonds accounted for over 12% of the global bond market last year compared to roughly 2% in early 2018. तो देखिए दोस्तों, आजकल ये जो green, social and sustainable linked bonds का डिमांड ज्यादा है। टोटल जो बॉन्ड्स रिलीज हो रहा है ग्लोबली उसका 12% आजकल ये green, social, sustainable and sustainability linked bond है। अच्छी बात। Final news, what is rule 267 in Rajya Sabha? देखिए अभी हमारा राज्यसभा चेयरपर्सन एम वेंकैया नायडू साहब नहीं है, इनका टाइम खत्म हो चुका है। अब जगदीप धनखड़ साहब है, who is the vice president of India. वैसे vice president of India is the ex officio chairperson of Rajya Sabha, ये बात आपको पता होगा। So former Rajya Sabha chairperson M Venkaiah Naidu साहब को करीब 10 से 15 नोटिस मिले थे एमपी से अंडर रूल 267 इन राज्यसभा। तो ये रूल 267 क्या है दोस्तों? देखिए, under Rajya Sabha rule 267 any member can with the consent of chairperson move that rule may be suspended in its application to a motion related to the business listed before the council of that day. देखिए सिंपल भाषा में यह है दोस्तों, आप सबको पता है लोकसभा एंड राज्यसभा में उस दिन क्या-क्या बिजनेस होना चाहिए वो ऑलरेडी डिसाइडेड रहता है, बेसिकली लिस्ट ऑफ बिजनेस रहता है। तो ऑलरेडी प्लान्ड है कि कौन-कौन से टॉपिक्स के ऊपर डिस्कशन होगा, क्या-क्या प्रोग्राम्स होगा, सब कुछ। बट अगर कोई मेंबर ऑफ पार्लियामेंट ये चाहता है कोई एक नया टॉपिक के ऊपर डिस्कशन हो, मतलब ऑलरेडी जो लिस्टेड बिजनेस को हटा के वो जो टॉपिक के बारे में बात करना चाहता है उसके बारे में डिस्कशन हो, तो वो रूल 267 के अंडर चेयरपर्सन को रिक्वेस्ट कर सकता है। ठीक है, तो ध्यान दीजिएगा, this is Rajya Sabha rule number 267। काफी न्यूज में आता रिसेंटली, तो बस मैंने आपको बता दिया ये क्या है। तो दोस्तों that's it, I hope आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। लेक्चर की पीडीएफ एज यूजुअल आपको टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगा, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइडेड है। Thank you for watching, bye bye, have a nice day.